हेलो फ्रेंड्स, आज मैं Eggless Spanish Omelette बनाने जा रही हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वन टेबल स्पून मैंने ऑलिव ऑयल लिया है, बटर भी ले सकते हैं। फ्लेम लो ही रखें फ्रेंड्स। एक बड़े साइज़ का मैंने आलू लिया है, जिसको छोटे छोटे टुकड़ों में मैंने कट कर लिया है। आलू को पहले हम लोग पकाएँगे। Friends, Spanish omelette basically potato omelette ही होता है, उसमें आलू ही ज़्यादा इस्तेमाल होता है। उसमें मैं थोड़ा सा सॉल्ट डाल रही हूँ ताकि आलू जल्दी पक जाए। अब मैं इसको ढक दूँगी। जब तक आलू हो रहा है तब तक मैं batter रेडी कर लेती हूँ फ्रेंड्स। मैंने एक कटोरी रवा ली है, लगभग सौ ग्राम के आसपास। उतनी ही मैं दही ले रही हूँ और दो टेबल स्पून मैं बेसन ले रही हूँ फ्रेंड्स। इसका हम लोग फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। इस तरह से बहुत थिक नहीं रखेंगे। इसको पतला करने के लिए फ्रेंड्स मैं दूध डाल रही हूँ, पानी नहीं डाल रही हूँ। इसमें मैं थोड़ा सा सॉल्ट डाल देती हूँ। हमारे आलू हो गए हैं फ्रेंड्स। अब मैं इसमें हाफ़ टी स्पून गार्लिक डाल रही हूँ और हाफ़ टी स्पून मैं हरी मिर्च डाल रही हूँ। दोनों ग्रेटेड है फ्रेंड्स, मैंने पेस्ट नहीं लिया है, आप पेस्ट भी ले सकते हैं। और एक मीडियम साइज़ का मैंने प्याज लिया है, वो भी छोटे टुकड़ों में कटा हुआ है। प्याज को हम लोग ज़्यादा नहीं पकाएँगे। अब मैं इसमें थोड़ी सी पनीर डाल रही हूँ। आप ज़्यादा लाइक करते हो तो ज़्यादा डालें। एक छोटा टमाटर डाल रही हूँ मैं, उसको भी छोटे टुकड़ों में मैंने कट कर लिया है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स वेजिटेबल्स हम लोग अपने पसंद से डाल सकते हैं इसमें। कैप्सिकम भी आप डाल सकते हैं। सब्जियाँ हमारी अब हो गई हैं। अब मैं गैस बंद कर देती हूँ। ठंडी होने के बाद हम लोग batter में डालेंगे इसको।
मैंने सॉल्ट इसमें नहीं डाला है। सॉल्ट मैंने batter में डाला था। Batter में अब मैं सब्ज़ियाँ ठंडी होने के बाद मिक्स कर रही हूँ फ्रेंड्स। पैन मैंने साफ़ कर लिया, उसी पैन में हम लोग बनाएँगे। वन टेबल स्पून मैंने ऑलिव ऑयल लिया है। जैसा कि मैंने बताया था, आप बटर भी ले सकते हैं। लो फ्लेम में इसको रखेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि ये ऑमलेट थोड़ा मोटा होता है तो इसको अच्छे से पकाना होता है। एक लेयर मैंने batter की पैन में डाल दी है। अच्छे से इसको फैला लेंगे हम लोग। इसके ऊपर फ्रेंड्स मैं चीज़ स्प्रेड कर रही हूँ। चीज़ आप अच्छे से डालें, बच्चे बहुत पसंद करते हैं। फ्रेंड्स ये एक टिफ़िन recipe भी हो जाती है। और फिर एक इसके ऊपर से मैं एक और लेयर डाल रही हूँ batter की। चीज़ को मैं कवर कर रही हूँ। फिर इसको हम लोग ढक के अच्छे से कुक करेंगे। फ्रेंड्स अब मैं इसको टर्न कर रही हूँ। ऑलमोस्ट हो गया एक तरफ़ से। देखिए इस तरह से। फ्रेंड्स इसको टर्न करने में हम लोग ध्यान देंगे। एक प्लेट लगा लेंगे, फिर उसको टर्न करेंगे। टूटने का डर होता है। अब हमारा ऑमलेट अब ये रेडी हो गया है फ्रेंड्स। मैं निकाल के दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए इस तरह से अच्छे से इसको कुक करेंगे फ्रेंड्स। चलिए अब सर्व करते हैं। ये बहुत सॉफ्ट होता है तो ध्यान रखेंगे।